नमस्कार कैसे हैं आप सभी बहुत-बहुत स्वागत हैं आप सभी का इस्टर तक में मैं हूराखे मिर्शा आज बात करने जा रहे हैं कुम सकरांती के बारे में यानि कि सूर्य की राशी परिवर्तन के बारे में कुम राशी सूर्य के पुत्र की राशी में यानिकि शनी देव की राशी है तो सूर्य और जो शनी देव हैं उनमें आपस में पिता और पुत्र का रिष्टा है लेकिन दोनों आपस में शत्रुता का भाव भी रखते हैं सूर्य को जहां पे आत्मा का कारग्रह माना गया है पिता के लिए कारग्रह माना गया है आरुक्य के लिए भी सूर्य को ही देखा जाता है वहीं सरकारी नौकरी और सत्ता पक्ष के लिए भी सूर्य को ही देखा जाता है वहीं शनी देव जो हैं अनुशासन के लिए जाने जाते है कर्मफल दाता कहे जाते हैं शनी देव यूँ तो सूरिय और शनी की जो यूती है बहुत ही शुब नहीं माने जाती लेकिन इस सब्बर अगर आप अपनी इंगो छोड़ के एहंकार छोड़ करके अनुशासन के साथ आके बढ़ेंगे तो ये जो समय है आप इस समय पे सफल जरूर होंगे तो आए जानेंगे कि ये जो यूती है सूर्य और शनी की जो यूती है जहां सूर्य देव अपने पुत्र की राशी में यानि की कुम राशी में गोचर करेंगे तो सभी राशियों के लिए इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा आज सबसे पहले हम बात करेंगे मेश राशी से लेकर के कन्या राशी के जातकों को पर इस सूर्य के राशी परिवर्तन का कुम सक्रांति का क्या प्रभाव होने जा रहा है सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी के बारे मेश राशी के लिए ये जो गोचर है आपके एकादश भाव में है तो इस समय ये जो भाव होता है ये इच्छा की पूर्ती का भाव होता है तो इस समय पे आपके प्रोमोशन के चांसे बनते हैं आपके काम की तारीफ होगी और आपके सीनियर्स के पद का आपको सम्मान रखने की जरूरत है सीनियर्स का सम्मान करने की जरूरत है अगर एहंकार में रहे करके अतियुत्साही हो करके आप अपने सीनियर्स से बाचीत करेंगे या उनका मकौल उड़ाएंगे तो ये समय आपको के लिए और भी कश्टद इसके साथ भी तीर्स थल पर रियातरा जरूर करें तो आपके मन को शांती मिलेगी और आपको अपनी सेहत का ख्याल रखने की थोड़ी जरूरत है इस समय अगर एक उपाई की बात करें तो आपको तांबे के लोटे से सूरेधे को अर्ग जरूर देना चाहिए इसके साथ ही बात करेंगे विरिशब राशी के बारे में विरिशब राशी के लिए जो गोचर है आपके 10th house में है यानि कि आपके कर्म के भाव में है तो इस समय आपके मान सम्मान में बड़ोतरी होगी आपकी position पहले से better होगी financial condition आपकी पहले से better होगी आपको responsibility मिलेंगी और आपको leadership का म position है जो आपके काम है वो बिगड़ भी सकते हैं तो इस समय आपको सरफ एक चीज़ पर दिहान देना है कि आपको एहंकार से इस समय पर बचना है इस समय के लिए अगर एक उपाई की बात करें तो आपको चाहिए कि आप अपने बड़े बज़र्गों से जितना हो सके आशि सबसे जरूरी है कि किसी भी तरह से आपको अपके भागे का साथ तो मिलेगा लेकिन धार्मी कारों में रुची भी होगी लेकिन आपको यह कोशिश करनी है कि किसी भी तरह से कोई भी इगो या फिर प्राउड की फीलिंग आप में नहीं आनी चाहिए और आपको अपने भा के ही बलबूते पर आगे जरूर बढ़ेंगे एक उपाई की बात की जाए तो रविवार के दिन आपको शिवलिंग पर गेहुं अरपित जरूर करना चाहिए करकराशी की बात करते हैं करकराशी के लिए ये जो गोचर है आपके अश्टमभाव में है तो इस समय आपको किसी तरह के नए निवेश से बचना है पैत्रिक संपत्ति के लिए वाद विवाद के होने की संभावना है तो इस समय पे थोड़ा सा संभल करके चलने की जरूरत है और इसके साथ ही अपने स्वास का खास खयाल रखें खास तो पर लूवर अब्डिमन का खयाल रखें तनाव से बचने की जरूरत है और कोई भी फैसला बहुत ही समझदारी से और सोथ समझ करके लेने की जरूरत है अगर किसी विवाद में फसे हुए हैं तो आपको चाहिए कि आप उसको बहुत ही समझदारी और शांती से सुलजाने के लिए कोशिश करें इसके साथ ही अपने सम्मान क साथ साथ दूसरों के समान का भी पूरी तरीके से ध्यान रखें वहीं आप अगर किसी यातरा पे जाते हैं तो आपको चाहिए कि आप अपने समान का और अपनी सेहत दोनों का ख्याल जरूर रखें अगर एक उपाई की बात की जाए आपके लिए तो आपको सोरियाश्टक का पार्ट किसमय पर ज़रूर करना चाहिए बात करेंगे सिंग राशी के बारे में सिंग राशी के लिए जो गोचर है आपके सब्तम हाउस पे हैं यानि कि हाउस ओफ पार्टनरशिप है इस समय पे आपको अपने पार्टनर के साथ बहुत जादा खुश मिजात हो करके बात करने की जरूरत है नहीं तो तनाव की संभावना बनती है अपने रिलेशनशिप पे ध्यान दे थोड़ा सा बहुत जादा किसी भी तरह की डिसकेशन में या वाद विवाद में पढ़ने के अपने पार्टनर के आपको बचने की जरूरत हैं बिजनस पार्टनर के साथ आप जो भी डिल करते हैं अपने उसको पूरा अपना पेपर वर्क सारी चीजें पूरी करें अगर आप टैक्स पेर हैं तो अपने टैक्स टाइम पर भरें इसके साथ ही आपको किसी भी व्यक्ति पे बहुत असानी से विश्वास करने की जरुत नहीं है या जरुत से जादा शक भी ना करें हो सकता है कि इस समय अगर आप किसी अंजान व्यक्ति पर आसानी से भरोसा कर लेते हैं तो धोके की संभावनाएं भी बनती हैं और इसके साथ ही आपको खुद की सेहत का ख्याल रखने की भी खासी जरूरत है अगर यह कुपाई की बात की जाए तो आप चाहिए कि इस समय उसमें गोचर है इस समय पे तो इस समय यह जो गोचर है बहुत ही महत पूर्ण गोचर है आपको नौकरी में अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं परिणाम की संभावनाएं अगर आपने कोई कॉम्पेटिटिव एक्जाम दिया है तो वो भी आपको क्लियर कर सकते हैं लेकिन शत्रू एक्टिव हो सकते हैं आपको परिशान कर सकते हैं लेकिन आपके शत्रू आपका कुछ बिगार नहीं पाएंगे लेकिन इस एहंकार में इस इगो में नहीं रहेगा कि कोई आपको परिशान कर ही नहीं सकता है तो इस समय पे भी आपको संभल कर चलने की जरूरत है में थोड़ी अस्थिरता रहे कि आपके healthy issues हो सकते हैं, stomach and intestinal issues भी आपको हो सकते हैं, तो खाने पीने का खास तोर पे आपको ध्यान रखने की जरूरत है, indigestion की problem हो सकती है, आप इस समय पे अगर एक उपाई की हम बात करें, तो सूरे देव के किसी भी एक मंदर का जब जरूर कर सकते हैं, तो ये था निश रासी से लेकर के कर्मिया राश के अजाद को पर इस समय जो सूरे का ये राशी परिवर्त हैं कुम सकरांती के समय पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए एस्टरो तक, तैंक यू सो मच, आप सभी का दिन शुब हो,